हमाई चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमाई वीडियो सबसे पहले देखने के लिए बेल बट्र को दबाईए मेरीडियन कोमर्स क्लासेज में मैं कुल्दीप जंगिर आपका आर्दिक सौगत करता हूँ आज देखने जारे हैं रिवेलिएशन का प्राक्टिकल प्रॉब्लम रिवेलिएशन अकाउंट जो की पार्टनर्शिप में जब भी न्यू पार्टनर आता है और कोई पार्टनर र में देखो पहले में आपको क्वेशन समझ जाता हूँ क्वेशन किया चाहरा है पार्टनरेशिप का क्रें लिवेलिएशन अकाउन का HOWे पार्टन Corona है अगर आप राज रजस्तान चाहरे हो और आपको राचाहरे। आपको इसको understand करना है, इसको समझना है अच्छे से, हिंदी में आपको proper way में समझाया जाएगा, बीच में English वालों को भी किसी प्रकार की कोई समस्या नहीं आएगी, क्योंकि revaluation account है, English में ही prepare होता है, किसी प्रकार की problem नहीं आने चाहिए, देखिए, ध्यान से देखिए, example क्य कह रहा है, A और B partner है, 5 is to 3 इनका ratio है, जिसमें ये अपना profit और loss शेर करते हैं, balance sheet दे रखी है, जिसमें asset side दे रखी है और liability side दे रखी है, asset side में goodwill, machinery, furniture, stock, debtor और bank दे रखा है, liability side में A और B की capital account दे रखी है, general reserve दे रखा है, employees provident fund दे रखा है, और creditor का दे रखा है, ये account अब नीचे आपको revolution से related कुछ note दे रहे हैं, जिससे आप revolution prepare करोगे, कैसे, machine furniture और stock, machine rate 35,000 की है, stock 10,000 का है, और furniture 15,000 रुपया है, ठीक है, machine furniture और stock 35,000 और 10,000 के हैं, जिनका revolution किया 30,000, 12,000 और 8,000 में, जिया, machinery 35,000 की है, जिसका revolution किया 30,000, furniture 15 का है, जिसका revolution किया 12,000, stock 10 का है, जिसका revolution किया 8,000, डेटर के लिए का है, कि एक डेटर है, जिनकी amount है 12,000 रुपय, जो की as bad debt से, क्या लिखावा है, an old customer whose account was written off as bad debt, as promise to pay, जो आपने पहले bad debt में डाल दिये थे, उसने promise किया है, कि वो कर देगा, पहले डूब गया ता बंदा, लेकिन अब कहीं से पैसे आ गया, उसके पास तो उसने promise किया है, कि वो 1200 रुपय दे देगा, तो जो आपने bad debt में डाल दिये है, it means, यहाँ पे debtor increase होगा है, आएगा न बैसा, debtor क्या होगा है, increase होगा है, तो इसके लिए आपको क् बताया था, revolution account जब आपको बनाना है, particular amount, particular amount, debit or credit, ठीक है, अब आपको यह data, जिन में revolution किया है, केवल वही लिखना है, वहाँ पे, कि इसमें revolution होगा है, सबसे पहले machinery, machinery 35,000 कि थी, अब machine कितने की रह गई, 30,000 कि, machine decrease होगी, अगर ऐसा decrease होता है, तो debit side में लिखते है, to machinery, जिन जी, 35 से 30 हो गई, कितने decrease होई, 5000, 35,000 से 30,000 हो गई, decrease कितनी होई है, 5000 से, okay, then furniture, 15,000 का था, furniture, कितने का रह गया, 12,000 का, furniture भी क्या होआ है, decrease होआ है, तो two side में लिखेंगे two, furniture, 15 से 12, कितना decrease होआ, 3000 रुपीस का, कितना decrease होआ, 3000 रुपीस का, then stock, 10,000 का था, 8,000 का होगया, वो भी decrease होगया, two, stock, कितना decrease होआ, 10 से 8, 2000 रुपीस कम होए, ठीक है, ये जो decrease होआ, वो लिख दिया, फिर, an old customer whose account, जिसको मैंने अभी बताया था, आपको कि debtor क्या होआ, यहां से increase होए, पहले bed debt में डाल दिये थे, अब वो वापस आ रहे है, तो debtor आप assets increase होगया, तो buy side में लिखोगे, debtors, कितना है debtors, 10,000 के ते, यहां पर amount directly दे रखी है, 1200 रुपे increase होगया, यह आपने debtor लिख दिया, अब आपको क्या करना है, केवल यही चीज़, revaluation के दे रखी है, तो आपको balancing figure निकालना है, 10,000, total है, उसमें से 1200 less कर देंगे, remaining part आप transfer कर दोगे, partners capital में, remaining part आप कहां पर transfer करोगे, partners capital में, 10,000 में से 1200 चले जाएंगे, तो कितने बचेंगे, 8,800 रुपए, 8,800 रुपए को आपको, A और B में, 5 इस्टू 3 में distribute कर देना है, 8800 को A और B में आपको 5 इस्टू 3 में distribute कर देना है किस तरीके से distribute करेंगे distribute करना आपको आना चाहिए किस तरीके से करेंगे 8800 है 53 में बाठेंगे 8 बाठते होता आता है 5000 और 3000 800 को और बाठ देंगे तो 5500 और 3 300 ठीक है इस तरीके से बाठ देंगे अगर आपको बाटना नहीं आता है तो देख लिजिए वर्किंग नोट में रेशो में किस तरीके से बाटना रेशो को किस तरीके से बाटा जाता है आपको बता देता हूं 8800 है कितने है 8800 इन रेशो की टोटल क्या है 5 और 3 8 इन्टू 5 बटा आठ और 8800 इन्टू 3 बटा आठ ग्यारा सो ग्यार पंज़ों पचपन सो कटेंगे और 33 इस तरीके से इनको रेशो में बाटता है तो कुल मिला कि इस तरीके से रेवेलेशन अकाउं जिस भी प्रकार का अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजे पार्टनर्शिप से रिलेटेड और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजे अगर आपको कुछ पूछना है तो कमेंट कीजे दन्यवाद